नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। अर्थव्यवस्था के मुद्दे पर राहुल गांधी ने pm modi का वीडियो शेयर कर कसा तंज, कही ये बड़ी बात। जी हां, देश की अर्थव्यवस्था को लेकर केंद्र की मोदी सरकार पिछले कई महीनों से विपक्ष के निशाने पर लगातार बनी हुई है। गिरती अर्थव्यवस्था पर विपक्ष लगातार सरकार और प्रधानमंत्री मोदी से सवाल पूछ रहा है। ताजा मामले में एक बार फिर राहुल गांधी ने ट्वीट कर अर्थव्यवस्था के मसले पर pm modi पर हमला बोला है। राहुल गांधी ने pm modi का एक वीडियो शेयर कर अर्थव्यवस्था के मुद्दे पर तंज कसा है। कांग्रेस नेता ने वीडियो ट्वीट कर कहा कि प्रिय प्रधानमंत्री, कृपया अपने जादुई व्यायाम को कुछ और बार आजमाएं। कौन जानता है कि आपके इस कदम से अर्थव्यवस्था चल पड़े। वहीं दूसरी तरफ केंद्र में दूसरी बार सत्ता में वापसी कर मोदी सरकार का दूसरा बजट शनिवार को पेश किया गया। इस बजट से सभी को बहुत उम्मीदें थीं, हालांकि यह बजट आम आदमी को कुछ खास समझ नहीं आया। सीएम उद्धव ठाकरे का एनआरसी पर बड़ा बयान, कहा नागरिकता साबित करना मुश्किल, इसलिए राज्य में नहीं लागू करेंगे। जी हां, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे का कहना है कि वह महाराष्ट्र में राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर को लागू नहीं करेंगे। सीएम उद्धव ठाकरे ने नागरिकता कानून सीएए को लेकर समर्थन दिया, लेकिन एनआरसी का विरोध किया। शिवसेना के मुखपत्र सामना में अपने सीएम उद्धव ठाकरे ने कहा कि नागरिकता संशोधन कानून नागरिकता को छीनने के बारे में नहीं है, यह देने के बारे में है। सीएम ने कहा कि इस कानून से पड़ोसी देशों में सताए गए अल्पसंख्यकों को नागरिकता मिलेगी, इसलिए हम सीएए के समर्थन में हैं। एनआरसी को लेकर सीएम ने कहा कि वे इसे महाराष्ट्र में नहीं लागू होने देंगे। सीएम उद्धव ठाकरे ने कहा कि अगर एनआरसी लागू किया गया तो हिंदुओं और मुसलमानों दोनों के लिए नागरिकता साबित करना मुश्किल होगा, इसलिए हम महाराष्ट्र में इसे लागू नहीं होने देंगे। सीएम उद्धव ने स्पष्ट किया कि शिवसेना ने हिंदुत्व की अपनी विचारधारा को छोड़ा नहीं है और न ही उसके साथ कोई समझौता किया है। दिल्ली विधानसभा चुनाव 2020 को लेकर कांग्रेस का घोषणा पत्र जारी, बेरोजगारी भत्ता और 300 यूनिट बिजली मुफ्त देने का किया वादा। जी हां, कांग्रेस ने दिल्ली विधानसभा चुनाव के लिए रविवार को अपना घोषणा पत्र जारी किया। पार्टी ने इसमें सत्ता में आने पर स्नातकों को हर महीने पाँच हजार रुपये तथा परा स्नातकों को साढ़े सात हजार रुपये बेरोजगारी भत्ता देने और पानी तथा बिजली उपभोक्ताओं के लिए कैशबैक योजनाओं की घोषणा की। घोषणा पत्र जारी करते हुए दिल्ली कांग्रेस प्रमुख सुभाष चोपड़ा ने कहा कि पार्टी प्रतिमाह 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली प्रदान करेगी। घोषणा पत्र में प्रदूषण से निपटने और परिवहन सुविधाओं में सुधार पर हर वर्ष 25% बजट खर्च किए जाने की प्रतिबद्धता जताई गई है।
सीएम योगी आदित्यनाथ का arvind kejriwal पर तंज, कहा दिल्ली के लोगों को पीने का साफ पानी नहीं दे पा रहे हैं, लेकिन शाहीन बाग के लोगों को बांट रहे हैं बिरयानी। जी हां, दिल्ली विधानसभा चुनाव को अब महज कुछ ही दिन बाकी है। ऐसे में सभी राजनीतिक पार्टियां जीत के लिए अपना दमखम दिखा रही हैं। इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ दिल्ली के रोहिणी इलाके में चुनाव प्रचार करने पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने मुख्यमंत्री arvind kejriwal के काम को लेकर पहले सवाल उठाया। इसके बाद उन्होंने दिल्ली के सीएम पर तंज कसते हुए कहा कि दिल्ली में रहने वाले लोगों को पीने का साफ पानी नहीं दे पा रहे हैं और शाहीन बाग के लोगों को बिरयानी बांट रहे हैं। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बजट को बताया दिशाहीन बजट, बोले किसानों को किया गया नजरअंदाज। जी हां, छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल ने इस बजट को दिशाहीन बजट बताया है। भूपेश बघेल ने कहा कि इस बजट से हमें पहले भी उम्मीद नहीं थी और हुआ भी यही। आगे बातचीत में बघेल ने कहा कि इस बजट में ना किसानों को महत्व दिया गया है और ना ही महिलाओं को, युवाओं और जनजातियों पर ध्यान नहीं दिया गया है। यह बजट पूरी तरह से दिशाहीन बजट है। उन्होंने कहा कि इस बजट से छत्तीसगढ़ के लोगों को कोई भी फायदा नहीं मिला। इतना ही नहीं, बजट पेश होने के बाद भूपेश बघेल ने ट्वीट भी किया था। बजट पर उन्होंने लिखा था कि शुतुरमुर्ग प्रवृत्ति का है जो मूलभूत समस्याओं से मुंह छिपाकर खुश होना जानता है। केरल के मुख्यमंत्री ने कहा सीएए हिंदू राष्ट्र बनाने की संघ की फिलॉसफी। जी हां, केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने रविवार को मुंबई में नागरिकता कानून का विरोध करने की तीन वजहें बताई। उन्होंने कहा कि पहला तो यह कि हमारे संविधान के मूल्यों के खिलाफ है, दूसरा यह भेदभाव और मानवाधिकारों का उल्लंघन करने वाला है और तीसरा यह कि यह कानून में संघ परिवार की फिलॉसफी और इसके मिशन हिंदू राष्ट्र को थोपने की बात कही गई है। पिनराई विजयन ने कहा कि आज कुछ सांप्रदायिक ताकतें अंग्रेजों की रणनीति बना रही है, वे देश की एकता को समुदाय के आधार पर बांट रही हैं।